तो आगे हम डिस्कस करेंगे holding and Supporting Tools को। तो holding and Supporting Tools में जो फर्स्ट टूल हमारे पास आएगा वो हमारा क्या है, फर्स्ट टूल, ये फर्स्ट टूल है हमारे पास Bench Vice। तो अभी हम डिस्कस करेंगे Bench Vice के बारे में कि ये Bench Vice क्या है। तो Bench Vice एक holding टूल है। तो Bench Vice जिसको हम कॉमनली यूज करते हैं और इसको हम क्या करते हैं, यहाँ पे जॉब को Clamp करते हैं, वहाँ पे हम जॉब को फिक्स करते हैं, होल्ड करते हैं जॉब को। यहाँ पे होल्ड भी होता है, अगर हम उसमें कोई ऑपरेशन करेंगे तो वो सपोर्ट का काम भी करेगा, तो उसमें सपोर्टिंग भी मिलेगा। अगर आप कोई, अ, फिनिशिंग करेंगे तो उसमें एक सपोर्ट भी आपको मिलेगा। तो vice is the most common tool and it is use for clamping the work piece during operation carried out in fitting shop. तो फिटिंग शॉप में अगर आप कोई वर्क कर रहे हैं तो उसको आपको Clamp करने के लिए, उसको फिक्स करने के लिए हम वाइस का यूज कर सकते हैं। और वाइस में हम बात कर रहे हैं Bench Vice का। The vice are made of cast iron. Generally ये जो होती है वो कास्ट आयरन की बनी होती है या कास्ट, अ, स्टील बॉडी होती है, इसमें, अ, स्टील कास्ट बॉडी होती है। तो कास्टिंग से बनाते हैं क्योंकि इसमें आपका कॉस्ट क्या होगा, अ, कम लगेगा। There are number of vice available, जैसे कि बहुत सारे वाइस है, Bench Vice है, Hand Vice है, Pipe Vice है। तो ये सब डिफरेंट टाइप्स ऑफ वाइस है। हम अब हम वन बाई वन करके हर एक वाइस के बारे में डिस्कस करेंगे। तो फर्स्ट हम डिस्कस करेंगे Bench Vice के बारे में, फिर डिस्कस करेंगे Hand Vice के बारे में, फिर Pipe Vice के बारे में हम डिस्कस करेंगे। तो इस सारे वाइस के में जो मोस्ट कॉमनली हम यूज करते हैं वो हमारा क्या है, Bench Vice है, जिसको हम ग्रेटली बहुत ज़्यादा यूज करते हैं फिटिंग शॉप में। तो Bench Vice क्या है, तो इसमें हम इसका बहुत यूज करते हैं फिटिंग शॉप में। ये स्कीमेटिक डायग्राम है Bench Vice का जिसको हम यूज करते हैं। Bench Vice में जो डिफरेंट पार्ट्स है आपका, उसको हम डिस्कस करते हैं कि क्या-क्या फाइट्स, अ, पार्ट्स है। यहाँ पे hole for fixing the vice, हम यहाँ पे क्या दो होल्स होती हैं, एक होल्स यहाँ पे और एक होल्स इसके जस्ट अपोजिट में होगा। तो दोनों होल्स होती है और इस होल का क्या काम है कि फिक्सिंग the job, हम इसे क्या करते हैं, जॉब को फिक्स करते हैं। फिर हमारे पास क्या है, ये हैंडल है, हैंडल को हम क्या करेंगे, रोटेट करेंगे। तो इसमें क्या होगा, आपके इसमें आपके थ्रेड्स होते हैं, तो रोटेट करने से एक ये जो मूवेबल प्लेट, अ, मूवेबल जॉ है ये क्या होगा, मूव करेगा। ये मूवेबल जॉ मूव करेगा और फिक्स जॉ क्या होगा आपका, फिक्स्ड होगा। नीचे बेस है जिसपे ये टिका हुआ होता है और जो भी आपके पास वर्क पीस होगा जिसको आपको होल्ड करना है, उस वर्क पीस को हम क्या करते हैं, वर्क पीस को यहाँ पे होल्ड कर सकते हैं। और होल्ड करने के लिए हम इसको क्या करेंगे, इसको हम, अ, इसको हम रिवॉल्व करेंगे, इसको टर्न करेंगे। टर्न करेंगे तो ये और थोड़ा टाइट होगा, इसका मूवमेंट होगा इधर, और मूव करने के बाद क्या करेगा, ये टाइट हो जाएगा। यहाँ पे जो जॉ होते हैं, फिक्स्ड जॉ और मूवेबल जॉ, इस दोनों जॉ में क्या होती है, एक नर्लिंग प्रोफाइल रहता है, नल प्रोफाइल रहता है। नल प्रोफाइल मतलब से आपका इस तरह का एक प्रोफाइल बना हुआ रहेगा। इससे क्या होगा कि जो जॉब होगा वो आराम से वहाँ पे बैठेगा, उसमें कोई मूवमेंट नहीं हो सकता है। यह जॉब को होल्ड करने के लिए बेस्ट प्रोफाइल है, तो इससे हम क्या करते हैं, जॉब को होल्ड करते हैं।
तो उससे क्या होगा, जब आपका वहाँ पे Clamp रहता है वो फिक्स रहता है, उसमें Holding भी होती है, साथ ही साथ अगर आप कोई कटिंग फोर्स अप्लाई करेंगे इस पर तो क्या करेगा, सपोर्ट का काम भी करेगा। तो ये हमारा पर्पज है Bench Vice का। Bench Vice का ये स्कीमेटिक डायग्राम है, लाइन ड्राइंग है। अगर आपको नोटबुक पे ड्रॉ करना है, कहीं एग्जाम में ड्रॉ करना है, कहीं आपको मैनुअल लिखना है, अगर आपको रिपोर्ट लिखना है तो ये ड्राइंग आप ड्रॉ कर सकते हैं। लेकिन ये आपका क्या है, एक्चुअल इमेजेज है, ये आप देख सकते हैं। यहाँ पे आपका क्या है, इसमें होल्स है, फिक्स, फिक्स करने के लिए होल्स है, चार होल्स रहते हैं, कभी-कभी दो होल्स भी होते हैं। यहाँ पे एक एक्स्ट्रा आपके पास ऑप्शन है कि आप इसको रिवॉल्व भी कर सकते हैं, इसको लाइट लूज करके। यहाँ पे आपका ये जॉब है, यह जॉब आपका क्या है, एक जॉब आपका फिक्स है, दूसरा मूवेबल है। ये आपका फिक्स जॉब है, ये आपका मूवेबल जॉब है। ये हैंडल है जिससे हम क्या करते हैं, इसको टाइट करते हैं। और यहाँ पे थ्रेड होते हैं, थ्रेड पे क्या होगा, इसका मूवमेंट आपका होगा। तो थ्रेड के साथ, ये हैंडल के साथ ये आपका जो एक्सल होगा उस एक्सल का भी मूवमेंट होगा। और जॉब आपका क्या करेगा, जो ये मूवेबल जॉब है ये आपका क्या करेगा, मूव करेगा। तो ये अभी हमने डिस्कस किया Bench Vice के बारे में कि हम इसमें Bench Vice क्या है, इसके क्या डिफरेंट पार्ट्स है। लाइन ड्राइंग आप बना सकते हैं, ये आपका विजुअलाइज के विजुअलाइजेशन के लिए है, देखने के लिए कि एक्चुअल में आपका Bench Vice कैसा होता है। फिर आगे हम डिस्कस करते हैं, इसका सेक्शन व्यू देखते हैं कि क्या सेक्शन व्यू है। तो सेक्शन व्यू करेंगे तो सेक्शन में देखेंगे कि यहाँ पे नट एंड नट होगा आपका, ये फिक्स जॉब है, ये आपका मूवेबल जॉब है, इसमें हैंडल है। तो हैंडल को जैसे ही रोटेट करेंगे तो रोटेट करेंगे तो इसमें क्या होगा, आपकी ये नट का मूवमेंट होगा। और ये मूवेबल जो इस पर हैंडल पे फिक्स है, इस पर आपका नट पे फिक्स रहता है, तो ये मूव करेगा। तो ये कॉलर के थ्रू फिक्स रहता है वहाँ पे और इससे क्या होगा, मूव करेगा और मूवमेंट इस डायरेक्शन में हो जाएगा इस मूवेबल जॉब का। तो अभी हमने डिस्कस किया Bench Vice के बारे में, हम आगे डिस्कस करते हैं सम अदर वाइस के बारे में। तो Bench Vice का हमने दो ड्राइंग देखा, एक आपका थ्री डी ड्राइंग है और ये आपका क्या है, सेक्शनल व्यू है। तो जब आपको बनाना होगा तब दोनों ड्राइंग बना सकते हैं। ये ड्राइंग ड्रॉएबल है, आप इसको ड्रॉ कर सकते हैं, वेरी इंपॉर्टेंट है, आप इसको ड्रॉ कर सकते हैं। तो the holding faces of jaws are knurled on have serration to hold the work work piece firmly. तो उसको आप रिजिडली फॉर्मली आप उसको क्या कर सकते हैं, जॉब को आप होल्ड कर सकते हैं, क्योंकि जो जॉज होते हैं चाहे वो मूवेबल जॉब हो या आपका फिक्स जॉब हो, दोनों पे नर्ल्ड प्रोफाइल रहती है, उसमें नर्लिंग किया हुआ रहता है और वो प्रोफाइल बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रोफाइल है, नर्ल प्रोफाइल। अभी हमने बताया, डिस्कस किया आपका कि, कि आप उसको जॉब को वेरी रिजिडली, आप उसको वेरी फॉर्मली आप उसको क्या कर सकते हैं, होल्ड कर सकते हैं। The jaws of the vice are usually kept overhanging the edge of the vice bench. तो इसको क्या करते हैं, थोड़ा सा हम जो इस जॉब को होते हैं थोड़ा सा बेंच से थोड़ा सा हैंग करके रखते हैं। यहाँ तक अगर आपका बेंच है तो जॉब थोड़ा इधर रहता है, ताकि इसको रिवॉल्व करने में, हैंडल को रिवॉल्व करने में या ऑपरेशन करने में आपको ईजी होगा। तो ऐसा वहाँ पे एडजस्टमेंट आपका होता है।
कुछ और पॉइंट्स हमने यहाँ पे लिखा है कि the gripping the work piece in bench vice jaw are opened by withdrawing the movable jaw with the help of handle. तो आप इसको ओपन भी कर सकते हैं मूवेबल जॉ को विड्रॉ करके वहाँ से। The work इसको थोड़ा सा लूज कर सकते हैं, थोड़ा सा आगे आपको इसको एक्सपैंड कर सकते हैं, एक्सपैंड करके इसमें जॉब को फिट कर सकते हैं। अगर आपको आपका डायमीटर ज़्यादा है तो और थोड़ा एक्सपैंड कर सकते हैं और फिट कर सकते हैं और आप अपना ऑपरेशन जो है उस पर कर सकते हैं। नेक्स्ट डिस्कस करते हैं हम लोग Hand Vice के बारे में कि Hand Vice क्या है। तो Hand Vice का हम यूज करता, कर सकते हैं कुछ अगर छोटे छोटे जॉब्स हैं, बड़े जॉब्स को आप यूज कर सकते हैं Bench Vice पे, बट अगर छोटे जॉब्स हैं जो, जो बहुत ही छोटा है, वेरी स्मॉल जॉब्स है, तो उसको आप Hand Vice से ग्रिपिंग कर सकते हैं, उसको होल्ड कर सकते हैं। The hand vice are made in various shapes and size for to to accommodate work piece. आप एक वर्क पीस को वो एकोमोडेट करने के लिए डिफरेंट साइज का, डिफरेंट शेप्स का बना होगा। Bench Vice देखें तो एक, एक स्टैंडर्ड साइज का होगा, उसमें भी छोटे बड़े होते हैं, बट एक स्टैंडर्ड साइज मिलने मिलेगा आपको। छोटे भी Bench Vice आते हैं जब आपको स्मॉल पीसेस को होल्ड करना होगा। तो जो कॉमनली यूज करते हैं हम आपका क्या करते हैं, जो Hand Vice, उसको ये हमारा ड्राइंग है उसका Hand Vice का। इसमें आपका क्या होगा कि इसमें भी जॉब है आपका, दो जॉब है आपका, ये दोनों जॉब आपका क्या करेगा, मूव कर सकता है। दोनों जॉब जनरली इस ए, एक मूव करेगा तो दूसरा मूव होगा ही। इसमें क्या होता है कि आपका यहाँ पे एक नट लगा हुआ है, रिंग नट लगा हुआ है, जिसपे ये आपका जो यहाँ पे ये आपका रिंग नट है जो बोल्ट पे क्या होगा, मूव करेगा। आप जब इसको टाइट करेंगे तो ये जॉब आपका आगे की तरफ मूव करेगा। अगर आपने कोई वर्क पीस यहाँ पे रखा है, कोई जॉब आपने इसमें होल्ड किया है, तो आप वो टाइट कर सकते हैं। इसमें क्या होता है, यहाँ पे एक फ्लैट स्प्रिंग रहता है, तो जब आप ओपन करेंगे ताकि ये इजीली ओपन हो जाए तो स्प्रिंग लगा हुआ रहता है। तो स्प्रिंग क्या होगा, जब आप टाइट करेंगे तो स्प्रिंग में आपका एक फोर्स, एक आपका एक, एक कंप्रेशन, कंप्रेसिव फोर्स लगेगा। जब आप इसको लूज करेंगे तो उससे क्या होगा, इजीली लूज हो जाएगा। तो ये Hand Vice है, इसका स्कीमेटिक डायग्राम है, ये एक्चुअल इमेज है Hand Vice का कि Hand Vice क्या है। तो इसमें क्या होगा, it consist of two steel legs, इसमें दो स्टील के लेग होते हैं। ये सब क्या स्टील के लेग्स हैं, ये स्टील के लेग्स हैं। इसमें आपका क्या है, एक रिंग नट इस पे लगा हुआ है, ये रिंग नट है। Hinge together at the bottom, तो यहाँ पे ये दोनों हिंज्ड है, यहाँ पे देख सकते हैं कि हिंज सपोर्ट लगा हुआ है उस पर, तो यहाँ पे हिंज्ड किया गया है, यहाँ पे देख सकते हैं कि ये हिंज टुगेदर है। तो एक साथ यहाँ पे हमने क्या कर दिया, दोनों को हिंज कर दिया है, तो they are hinge together. तो यहाँ पे इस पॉइंट पे हमने क्या कर दिया, हिंज कर दिया है। और आप जब यहाँ पे देख सकते हैं स्प्रिंग लगा हुआ है, स्प्रिंग यहाँ पे भी लगा हो सकता है, यहाँ पे भी लग सकता है, वो डिपेंड करता है। इसमें क्या स्प्रिंग यहाँ पे लगा हुआ है, यहाँ पे भी लग सकता है स्प्रिंग, तो यहाँ पे लगा सकते हैं या यहाँ उसी नट में लग गया है। अभी क्या हो, जॉब को आप यहाँ पे रख के होल्ड कर सकते हैं, जॉब को होल्ड करेंगे, जब आपको जॉब निकालेंगे तो इसको क्या करना होगा, आपको लूज करना होगा। जब आपको जॉब को टाइट करना होगा तो इसको टाइट कर सकते हैं इस तरह से घुमा के।
At the other end jobs are provided a a spring is provided between two legs to uh, keep them separated. The jobs are opened and closed by means of ring nut. तो रिंग नट का यूज करके हम क्या कर सकते हैं, इसको ओपन कर सकते हैं, क्लोज कर सकते हैं और उसमें जॉब को फिक्स कर कर सकते हैं। इससे हम क्या करते हैं, जो स्मॉल जॉब्स होंगे, very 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 small jobs, जो छोटे छोटे जॉब्स होंगे उसको हम क्या करते हैं, फिक्स करते हैं और अपना ऑपरेशन क्या करेंगे, करेंगे। नेक्स्ट हम डिस्कस करते हैं, नेक्स्ट हमारा जो डिस्कशन होगा वो होगा Pipe Vice के बारे में कि ये Pipe Vice क्या है। तो ये Pipe Vice है, आप हम देख सकते हैं ये हमारा Pipe Vice है, ये इसका एक्चुअल इमेज है Pipe Vice का। इसमें आपका हैंडल होगा, ये नट है आपका, यहाँ पे भी देखिए दो जॉब है, ये जॉब है, ये एक मूवेबल जॉब है, ये आप टाइट करेंगे तो नीचे आएगा और लूज करेंगे तो ये क्या होगा, ऊपर आएगा। और इसमें आप क्या कर सकते हैं, पाइप को फिट, कोई सिलिंड्रिकल जॉब है तो उसको फिट करने के लिए बेस्ट ऑप्शन है। ये जॉब के जो पार्ट्स हैं वो यहाँ पे नट एंड बोल्ट से क्या होंगे, टाइट होंगे। इसको आप क्या कर सकते हैं, इसको आप ये यहाँ पे सपोर्ट, इसको बेंच पे आप फिक्स कर सकते हैं। तो यहाँ पे नट एंड बोल्ट लगा के इसको बेंच पे फिक्स कर सकते हैं। ये इसका हैंडल है, तो हैंडल आप इसको रोटेट कर सकते हैं, ये नट है उसका। तो as name suggest pipe vice is use for holding pipes. इसको क्या कर सकते हैं, पाइप के लिए या शाफ्ट्स के लिए या कोई सर्कुलर जॉब है उसको होल्ड करने के लिए आप क्या कर सकते हैं, इसको यूज कर सकते हैं। इसमें दो, इसमें भी दो आपका होगा, एक मूवेबल जॉब होगा, दूसरा क्या होगा आपका फिक्स जॉब होगा। नीचे वाला जॉब जो है वो आपका फिक्स जॉब है, ऊपर का जॉब जॉब है वो मूवेबल जॉब है, ये मूवेबल जॉब है। The movable jaw is attach to a vertical screw. यहाँ पे देख सकते हैं इसको एक वर्टिकल स्क्रू के साथ अटैच रहता है और वो हैंडल के through. The screw has square threads and handle to rotate the movable jaw for gripping the round workpiece. तो इसको रोटेट कर सकते हैं हैंडल के थ्रू और ये जो आपका स्क्रू है उस पर इसका मूवमेंट होगा और क्या कर सकते हैं आप, टाइट कर सकते हैं। ये यहाँ पे कोई स्प्रिंग ये सब नहीं रहेगा, ये आपका हैंडल के थ्रू ही रहेगा और ये नट के थ्रू ही मूवमेंट इसका होगा। The shape of movable jaw as well as fix jaw is V shape. इसमें क्या होगा, दोनों का शेप क्या है आपका वी शेप का है, ये भी देखिए वी शेप का है, ये भी वी शेप का है, तो दोनों का शेप आपका क्या है, वी शेप का है। इसमें आप आराम से फिट कर सकते हैं सिलिंड्रिकल जॉब को, तो या आपके पास कोई राउंड जॉब है उसको आप आराम से फिट कर सकते हैं। तो नेक्स्ट जो है हमारा पार्ट वो हमारा नेक्स्ट है C Clamp. और C Clamp अब ये स्कीमेटिक डायग्राम है C Clamp का, तो C Clamp आप दे सकते हैं। जो नेक्स्ट जो हमारा holding and Supporting Tools है, तो ये सी शेप में है और ये Clamp करता है। इसमें भी आपका ये क्या है, आपका एक हैंडल है, इसके भी डिफरेंट पार्ट्स हम देखते हैं। C Clamp का एक आपका क्या है, ये आपका C Clamp का लाइन ड्राइंग है, ये लाइन ड्राइंग है, ये आपका एक्चुअल इमेज है, एक्चुअल इमेज है। अगर आपको ड्रॉ करना है तो ये लाइन ड्राइंग आप ड्रॉ कर सकते हैं, क्योंकि एक्चुअल इमेज तो ड्रॉ नहीं कर सकते हैं, आपको लाइन ड्राइंग ही ड्रॉ करना होगा, तो ये लाइन ड्राइंग आप ड्रॉ कर सकते हैं। देखते हैं इसके C Clamp के डिफरेंट पार्ट्स को। तो C Clamp में डिफरेंट पार्ट्स है, तो C Clamp में डिफरेंट पार्ट्स में आपका फर्स्ट पार्ट आपका हैंडल है, हैंडल फिर उसके आपका उसके बाद क्या है, जो स्क्रू है आपका एडजस्टिंग स्क्रू है, इसका मूवमेंट होगा।
फिर इसमें जो होगा स्विवल हेड होगा, हेड होगा, स्विवल हेड है, और ये, ये आपका क्या है, फिक्स जॉब है। जो स्विवल हेड होगा ये आपका मूवेबल जॉब की तरह काम करेगा, ये आपका मूव करेगा, और इन दोनों के बीच का जो गैप होगा उसको बोल देंगे वो थ्रोट है। ये कितना आपका वर्क पीस, कितना लेंथ का वर्क पीस आपका ये होल्ड कर सकता है। इसमें एक फ्रेम होता है जो सी शेप का होता है एंड that is called, ये हमारा सी फ्रेम है। तो C Clamp को हम यूज कर सकते हैं होल्डिंग फ्लैट सरफेसेस को, प्लेट्स को, सीट्स को होल्ड करने के लिए हम C Clamp को हम क्या कर सकते हैं, यूज कर सकते हैं। तो इस तरह से हमने कुछ पॉइंट्स डिस्कस किया Vice के बारे में, Clamp के बारे में, जो हम जिसका यूज करते हैं होल्ड करने के लिए या सपोर्ट करने के लिए हम यूज करते हैं। तो हमने अभी डिस्कस किया C clamp, bench vice, pipe vice और हमने Hand Vice के बारे में डिस्कस किया। तो कुछ और डिस्कस करते हैं हम लोग, बात करते हैं V Block के बारे में कि ये V Block क्या है और इसका कहाँ यूज करते हैं। तो V Block हमारे पास क्या है, तो V Block के बारे में डिस्कस करेंगे। तो अब अभी तक हमने डिस्कस किया कुछ Vice के बारे में, और अभी हम आगे डिस्कस करते हैं V Block के बारे में कि ये V Block क्या है और हम कैसे इसका यूज करते हैं। तो V block is used for supporting the shafts and buses. तो इसका भी हम यूज कर सकते हैं, अगर कोई राउंड सरफेस है तो उसको सपोर्ट देने के लिए यूज करते हैं। V Block को सपोर्ट एक देना है जहाँ पे हम आराम से इसको we group में उसको क्या कर सकते हैं, फिट रख सकते हैं, फिट कर सकते हैं। तो इससे हम सर्कुलर कोई ऑब्जेक्ट है तो उसको आराम से लॉन्गिट्यूडनली हम इसको क्या कर सकते हैं, फिट कर सकते हैं। ये इसके लाइन ड्राइंग है आपका, लाइन ड्राइंग है V Block का, ये V Block है तो इसका लॉन्ग ड्राइंग है। ये आप देख सकते हैं इसके में वी शेप का आपका है, तो इसमें आप इसको लॉन्गिट्यूडनली आराम से फिट फिट कर सकते हैं। कोई सिलेंड्रिकल जॉब है तो उसको आराम से यहाँ पे लॉन्गिट्यूडनली रख सकते हैं, वही इसमें फिट बैठेगा, उसमें मूवमेंट नहीं होगा। और अगर आपको कोई काम करना है तो उस पर आप आराम से काम कर सकते हैं। तो उसमें आप इसका V Block का सपोर्ट करने के लिए आप यूज़ कर सकते हैं। अभी तक हमने जो यूज़ किया वो आपका होल्ड करने के लिए, ये हमारा क्या इसको यूज़ कर सकते हैं सपोर्ट करने के लिए। आपको सपोर्ट देगा, होल्ड नहीं करेगा, एक रिजिड होल्ड नहीं होगा। इसका ये आपका जो हर एक डिग्री ऑफ फ्रीडम है वो आपका कांस्टेंट नहीं होगा, इसमें कुछ डिग्री ऑफ फ्रीडम रेस्ट्रिक्ट नहीं होंगे, उसमें कुछ मोशन हो सकता है, जैसे इसका रोटेशन हो सकता है, एक्सियल मूवमेंट हो सकता है। बट जब जब holding डिवाइसेस होंगे तो वो आपका क्या करेगा, आपका हर एक डिग्री ऑफ फ्रीडम को रेस्ट्रिक्ट कर देगा, कोई भी डिग्री ऑफ फ्रीडम, कोई भी मूवमेंट नहीं होगा उसमें। ये एक्चुअल इमेज है आपका V Block का कि ये V Block है। आप क्या कर सकते हैं, V Block आपको उसमें मैग्नेटिक V Block भी आते हैं जिसमें आप क्या कर सकते हैं, मैग्नेटिक को इनेबल और डिजेबल कर सकते हैं। सिंपल प्लेन भी आ सकता है या मैग्नेटिक भी आ सकता है। तो मैग्नेटिक आने से क्या कर सकता है, वो थोड़ा सा holding का काम भी करेगा कि एक, एक लेवल तक holding करेगा, परमानेंटली आप रिजिडली तो फिक्स नहीं कर सकता है, बट एक लेवल का holding उसमें भी होगा।
तो V Block में V Block का हम यूज कर सकते हैं। V Block को you, you Clamp देख के, you Clamp के साथ मदद से हम क्या कर सकते हैं, V Block का यूज कर सकते हैं। ये नीचे अगर V Block है और ऊपर से you Clamp दे देंगे तो ये हमारा जैसे Pipe Vice है, Pipe Vice की तरह हम इसका यूज कर सकते हैं। तो इसमें आप क्या है कि आपका एक V Block है, दूसरा क्या है you Clamp है। तो you Clamp की मदद से आप क्या कर सकते हैं, इसको फिर रिजिडली स्क्रू है इसका टाइट करके आप क्या कर सकते हैं, फिक्स, फिक्स कर सकते हैं। तो यहाँ जो सर्कुलर जॉब है आपके पास वो you Clamp में, ये यू शेप का है इसलिए ये you Clamp, नीचे आपका वी शेप से है तो ये V Block है, ये आपका V Block है और ऊपर में आपका क्या है you Clamp है। तो दोनों आपका आपस में रिजिडली आपका क्या हो सकता है, फिक्स हो सकता है, हो सकता है, आप उसको फिक्स कर सकते हैं। तो V Block और, V Block और you Clamp की मदद से आप क्या कर सकते हैं, सपोर्ट और फिक्सिंग जो holding का काम है दोनों कर सकते हैं। ये आपका एक्चुअली इमेज है आपका you Clamp का और V Block का। तो V Block है जो आपका ये यहाँ V Block है नीचे में, और हमने क्या किया U block, U, U clamp use किया है यहाँ पे, you Clamp है ये, और आपके पास V Block है नीचे, नीचे आपका क्या है V Block है और ऊपर you Clamp है। तो V Block और you Clamp के हेल्प से यहाँ पे देख सकते हैं आपके पास एक सिलिंड्रिकल जो जॉब है उसको हमने ये जो सिलिंड्रिकल, सिलिंड्रिकल जॉब जो है उसको हमने क्या किया यहाँ पे होल्ड किया है। तो V Block and U clamp का हेल्प, you Clamp का यूज करके हम क्या कर सकते हैं, कोई सिलिंड्रिकल जॉब को हम होल्ड कर सकते हैं, उसको सपोर्ट दे सकते हैं, उस पर फिक्स कर सकते हैं। उसके बाद बाकी कोई ऑपरेशन होगा तो जैसे मान लीजिए यहाँ से आपको कटिंग करना है तो ये आप कटिंग कर सकते हैं सॉ से, हेक्सॉ यूज करके आप क्या इसको क्या कर सकते हैं, कटिंग कर सकते हैं। नेक्स्ट जो हमारे पास Supporting टूल है वो हमारे पास क्या है, Supporting टूल जो है वो हमारा क्या है, नेक्स्ट Supporting टूल हमारा क्या है, एंगल प्लेट है। तो एंगल प्लेट का भी हम सपोर्टिंग के लिए यूज कर सकते हैं एंगल प्लेट। तो नेक्स्ट Supporting टूल हमारे पास एंगल प्लेट है, तो एंगल प्लेट का यूज करते हैं। Angle plate is use for supporting the work piece surfaces at right angle. उसमें हम क्या करते हैं, जो सपोर्ट देते हैं वो 90 डिग्री पे एंगल सपोर्ट देते हैं to the surface of the table. The angle plate has two plane surfaces which are at angle, at right angle. तो इसमें क्या होंगे, दो प्लेन्स होंगे और दोनों प्लेन आपके क्या होंगे, आपस में राइट एंगल पे होंगे। ये आपका लाइन ड्राइंग है सरफेस आपका एंगल प्लेट का, ये लाइन ड्राइंग है, ये एंगल प्लेट है। तो एंगल प्लेट का, ये एंगल प्लेट का लाइन ड्राइंग है। तो लाइन ड्राइंग है हमारे पास, एक प्लेट यहाँ पे है आपका और ये आपका दूसरा प्लेट है, ये प्लेट टू है, ये प्लेट वन है, दोनों जो है आपस में क्या है आपका देख सकते हैं यहाँ पे 90 डिग्री के एंगल से आपका जुड़ा हुआ है। It is provided with a number of slots, इसमें क्या होगा डिफरेंट स्लॉट्स होते हैं both surfaces to hold the piece by means of nut bolts और क्लैम्प्स। तो इसमें आप क्या कर सकते हैं, इसका यूज कर सकते हैं नट बोल्ट और Clamp से होल्ड करने के लिए किसी जॉब को। ये आपका क्या है एक्चुअल इमेज है आपका, ये आपका लाइन ड्राइंग था आपका, ये लाइन ड्राइंग है आपका, ये आपका क्या है एक्चुअल इमेज है।
आपका जो एंगल प्लेट है उसका ये एक्चुअल इमेज है। तो एंगल एंगल प्लेट आप यूज़ कर सकते हैं, supporting as a supporting tool आप इसको यूज़ कर सकते हैं। नेक्स्ट जो हमारे पास टूल है, Supporting Tools है, वो हमारा सरफेस प्लेट है। बहुत इंपॉर्टेंट है सरफेस प्लेट। तो सरफेस प्लेट में क्या होगा, आपका एक फ्लैट फ्लैटनेस मिलेगा आपको, एक फ्लैट सरफेस मिलेगा आपको। कभी आपको मेजरिंग करना हो या आपको फिटिंग करना हो तो सरफेस प्लेट का यूज़ कर सकते हैं। सरफेस प्लेट परफेक्टली आपका क्या होगा, फ्लैट होगा, उसमें कोई भी पॉइंट्स लेंगे तो हर एक पॉइंट आपका क्या होगा, एक ही प्लेन में आपको मिलेगा। तो आपको कहीं मार्किंग करना हो, मेजरिंग करना हो, आपको फ्लैटनेस देखना हो, मेजरमेंट करना हो, तो आप यूज़ कर सकते हैं सरफेस प्लेट को, वेरी इंपॉर्टेंट टूल। तो आपको अगर मार्किंग करना हो तो इसके साथ आप V Block यूज़ कर सकते हैं, एंगल प्लेट यूज़ कर सकते हैं और उसके बाद आप सरफेस प्लेट पे रख के आप यूज़ कर सकते हैं। तो सरफेस प्लेट का जनरली जो शेप होगा वो रेक्टेंगुलर शेप होगा या इसका स्क्वायर शेप हो सकता है और ये परफेक्ट हॉरिजॉन्टल प्लेन होगा। ये जो आपका सरफेस होगा ये आपका सरफेस प्लेट का लाइन ड्राइंग है। तो एक आपको परफेक्ट सरफेस आपका एक, एक परफेक्ट जो आपका फ्लैट सरफेस आपको मिलेगा। तो यह अगर आपको कभी भी फ्लैट सरफेसेस की ज़रूरत है मेजरमेंट करने के लिए या रेफरेंस के लिए यूज़ करने के लिए, तो वन एंड ओनली आपको जो टूल मिलेगा वो आपका क्या है, सरफेस प्लेट है। ये आपका एक्चुअल इमेज है सरफेस प्लेट का। तो ये जनरली कास्ट आयरन का होगा और ऊपर में आपका हो सकता है हाई कार्बन स्टील लगा हुआ रहेगा ताकि ये आपका रिजिड हो, इसमें कोई स्क्रैचिंग ना हो आपका। तो ये आपका इमेज है आपका सरफेस प्लेट का। तो ये आपका हैंडल्स होते हैं जिससे आप उसको कैरी कर सकते हैं, नीचे उसका बेस होगा और ये आपका टॉप सरफेस होगा जिसपे जो परफेक्टली आपका फ्लैट होगा। उसमें एक ट्रूनेस होगा, इसका आप टेस्ट कर सकते हैं, ट्रू आपका होगा। तो इस तरह से हमने डिस्कस किया different holding and supporting tools को। तो हम आगे डिस्कस करेंगे मार्किंग एंड मेजरिंग टूल्स को। तो आगे हम डिस्कस कर रहे हैं मार्किंग एंड मेजरिंग टूल्स को।